अभी हाल ही में आप लोगों ने देखा होगा कि जो हमारे attorney general AG के के वेणुगोपाल साहब हैं, इनका तीन महीने की अवधि के लिए देश के शीर्ष कानूनी अधिकारी के रूप में फिर से नियुक्त किया गया है। यानी कि फिर से Attorney general इन्हें तीन महीने के लिए बना दिया गया है। तो देखिए, इनका कार्यकाल आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण नहीं रहेगा। अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस पद से आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछा जाता है। तो आज हम लोग इस पद के बारे में जरूर बात करते हैं, लेकिन आपके मन में ये जरूर सवाल आता होगा और क्वेश्चंस भी पूछा जाएगा कि जो Attorney general या इसे आप लोग महान्यायवादी भी कहते हैं, तो पहले हमारे भारत के Attorney general या महान्यायवादी कौन थे? तो एम सी सीतलवाड़ थे। और इनका कार्यकाल रहा था कब से? 1950 से उन्नीस सौ तिरसठ तक। तो आप देखेंगे जुलाई 2017 में श्री वेणुगोपाल नब्बे वेणुगोपाल को भारत के राष्ट्रपति द्वारा मुकुल रोहतगी को एजी के रूप में सफल बनाने के लिए नियुक्त किया गया था। यानी कि इनकी नियुक्ति 2017 में की गई थी। किसकी? के के वेणुगोपाल के। और वे सर्वोच्च न्यायालय के प्रख्यात अधिवक्ता थे। और उन्होंने आप देखेंगे कि उन्नीस सौ क्या उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्यासी से 1980 के बीच भारत के अतिरिक्त solicitor general के रूप में भी काम किया है। और श्री वेणुगोपाल को 2002 में पद्म भूषण और 2015 में आप देखेंगे पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। तो ये जरूर आपसे पूछा जा सकता है। 2002 में आप देखेंगे इन्हें पद्म भूषण और 2015 में इन्हें पद्म क्या पद्म विभूषण दिया गया था। भारत का महान्यायवादी देश का सर्वोच्च विधि अधिकारी होता है। यानी कि एक तरह से आप कह सकते हैं कि भारत का, इसे आप लोग वकील कह लीजिए, क्या कह लीजिए, भारत का वकील कह लीजिए इसे। तो उसी तरह से भी आप लोग और संविधान का आप लोग अनुच्छेद छिहत्तर पढ़ते होंगे, तो इसमें महान्यायवादी के पद का वर्णन किया गया है संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर में, 76 में। वह भारत सरकार के मुख्य कानूनी सलाहकार भी होता है। और इसका संविधान संविधान में आर्टिकल छिहत्तर में भारत के लिए महान्यायवादी के पद की व्यवस्था की गई है। और इसकी नियुक्ति की बात करें तो इसे भारत के राष्ट्रपति द्वारा मंत्रियों के केंद्रीय मंत्रिमंडल की सलाह पर नियुक्त किया जाता है। और नियुक्त व्यक्ति भारत का नागरिक होना चाहिए। अगर आपको इस पद पर जाना है तो आपको भारत का नागरिक होना चाहिए।
और सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश बनने की योग्यता होनी चाहिए। उसे या तो किसी उच्च न्यायालय के का पाँच वर्ष का न्यायाधीश होना चाहिए या फिर किसी न्यायालय में, किसी उच्च न्यायालय में दस वर्ष का अधिवक्ता होना चाहिए या राष्ट्रपति की राय में एक प्रख्यात अधिवक्ता होना चाहिए। और इसकी अवधि और निष्कासन की बात करें तो एजी के पद का कार्यकाल संविधान द्वारा निर्धारित नहीं है। या ऐसा कहा जाता है कि ये राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत रहता है, यानी कि राष्ट्रपति साहब की जब तक इच्छा रहती है, जब तक राष्ट्रपति साहब का प्रसाद मिलता रहता है, ये बने रहते हैं अपने पद पर। संविधान में उसे हटाने की प्रक्रिया और आधार शामिल नहीं है और इस प्रकार वह राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है और वह अपना इस्तीफा राष्ट्रपति को सौंप कर भी अपना पद छोड़ सकता है। और इसके अधिकार की अगर हम लोग बात करें ना, तो आप देखेंगे एजी को भारत के क्षेत्र में सभी अदालतों में सुनवाई का अधिकार होता है। उसे संसद के दोनों सदनों या उसकी संयुक्त बैठक या संसद की किसी भी समिति की कार्यवाही में बोलने और भाग लेने का अधिकार होता है। और वह संसद के सदस्यों, सदस्य के लिए उप, उपलब्ध सभी विशेष अधिकार उन्मुक्ति प्राप्त करता है, लेकिन इसे वोट देने का अधिकार नहीं होता है, क्योंकि ये राज्यसभा लोकसभा का सदस्य नहीं होता है। अगर हम लोग इसके कर्तव्य की बात करें तो राष्ट्रपति द्वारा उन्हें भेजे गए कानूनी मामलों पर सरकार को सलाह देना, वह सरकार द्वारा प्रदत्त किसी अन्य कार्य को करने के लिए बाध्य है। और राष्ट्रपति द्वारा उन्हें सौंपे गए कर्तव्यों में शामिल है केंद्र सरकार सुप्रीम कोर्ट की ओर से पेश होना, राष्ट्रपति द्वारा अनुच्छेद 143 के तहत सर्वोच्च न्यायालय को किए गए किसी भी संदर्भ में केंद्र सरकार का प्रतिनिधित्व करना और भारत सरकार के मामले में किसी भी उच्च न्यायालय में न्यायालय में पेश होना इसका काम है एक तरह से Attorney general महान्यायवादी का। तो इस इतने पॉइंट आप लोग याद रख सकते हैं और अगर क्वेश्चन आएगा तो ज़रूर आप लोग आंसर दे पाएंगे, ठीक है।